हलो स्टुडेंट्स, वेलकम बैक टू अतुल सर कॉमर्स क्लासेज स्टुडेंट्स आपको पता ही है, हम आपके लिए क्लास 12 बिजनस स्टडीज का एक ऐसा कोर्स लेके आए हैं जिसमें हर एक चैप्टर के हर एक टॉपिक को हम बहुत ज़्यादा डिटेल में कवर कर रहे हैं स्टुडेंट्स, अभी तक हम 6 चैप्टर पूरे कवर कर चुके हैं और अभी हमारा 7 चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है डिरेक्टिंग और students आज उसका हमारा 6th day है और आज हम non financial incentives के बारे में discuss करेंगे Students last topic में हमने financial incentives के बारे में discuss करा जिसके अंदर की मैंने आपको बताया ऐसे incentives जिसको हम money की form में measure कर सकते हैं उसको हम financial incentives बोलते हैं अब company अपने employees को motivate करने के लिए कुछ non financial incentives भी provide करती है non financial incentives ऐसे incentives हैं जिसको आप money की form में measure नहीं कर सकते हैं तो commonly used होने वाले non financial incentives के अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहला जो non financial incentive आएगा that is status अब status का क्या मतलब होता है status अगर हम real life में बात करते हैं तो status का मतलब होता है prestige, respect organization के अंदर हम कह सकते हैं ranking of job position इंदा organization जो आपको job position दी गई है उसकी ranking क्या है उससे indicate होता है कि आपको organization के अंदर क्या status दिया जा रहा है ranking का मतलब है एक job position के पास कितनी authority आप दे रहे हो कितनी उसको salary वगरे दे रहे हो कितना उसको आप freedom दे रहे है आप autonomy दे रहे हो कितना आप उसको respect दे रहे हो उनको respect भी जादा दे रहे हैं उनको freedom फ्रीडम को autonomy बोल देते हैं उनको आप autonomy मतलब freedom भी जादा दे रहे हैं तो आप कह सकते हो उस job position को आप organization के अंदर जादा अच्छा status दे रहे हो तो generally individuals की psychological needs होती है social needs होती है esteem की needs होती है हरको individual चाहता है उसको respect मिले तो जिस job को जितना ज़्यादा status दिया जाता है उतनी ज़्यादा उसको respect भी मिलती है तो अगर हम एक individual को अच्छा status दे उसको अच्छे rank की job organization के अंदर देते हैं तो उससे भी वो motivate होकर काम करेगा तो non financial incentive में बड़ा अच्छा एक incentive है कि आप employee को अच्छा status organization के अंदर दो उसकी respect जादा हो जिससे की वो motivate होकर काम करे then second non financial incentive है organizational climate climate का मतलब यहाँ पर weather नहीं होता climate का मतलब है characteristics या features that define the organization organization के अंदर कौन से features present है जो कि दूसरी organizations के अंदर नहीं है ऐसी कौन कौन सी चीज़े हमारी organization के अंदर है जो दूसरी organizations में नहीं है जैसे हमारे यां importance to employees हम अपने employees को कितनी importance देते हैं उसको आप कह सकते हैं consideration to employees reward orientation अगर कोई अच्छा काम करता है तो हमारे यां उनको rewards वगरा दिये जाते हैं या नहीं दिये जाते हैं उसके अलाबा आप कह सकते हो autonomy आप अपने employees को कितनी freedom दे रहे हो etc तो basically ये सारी चीज़े हैं जो define करती हैं आपके organization के climate को कि आपके organization का working environment कैसा है ऐसी organizations जिसके अंदर ये सारी चीज़े हैं हम अपने employees को importance दे रहे हैं उनको decision लेने की power दे रहे हैं उनको important consider किया जा रहे हैं तो ऐसी organizations के अंदर employees generally motivate ओकर काम करते हैं तो अगर हम अपने organization climate को improve करें उसके अंदर employees को importance ज़्यादा देना शुरू करें तो employees positive हो जाएंगे उनको लगेगा हम भी important हैं और वो organization के goals को achieve करने के लिए और ज़्यादा काम करेंगे तो एक ऐसा organizational climate जो positive है जहां employees को बहुत ज़्यादा importance दी जा रही है जहां बड़े positive measures लिए जा रहे है तो ऐसे organizational climate के अंदर employees generally motivate होकर काम करते हैं Then career advancement opportunity हर को employee चाहता है कि वो उसका career improve होता रहे उसकी growth होती रहे तो यहाँ पर आप employee के growth के बारे में सोचते हो growth के लिए क्या करना पड़ेगा हमें उनकी development करनी पड़ेगी ताकि वो higher levels के लिए तियार होसके time to time हमें उनको promotion देनी पड़ेगी तो अगर हम उनको अच्छी उनकी development के लिए programs लेके आएं, training programs लेके आएं जहां उनकी knowledge या skills को बढ़ाया जाए time to time promotions उनकी करी जाएं तो employees motivate ओकर काम करेंगे उनको पता है कि इस organization में अगर हम अच्छा काम करते हैं तो future के अंदर हमें higher levels पे लेके जाया जा सकता है तो अगर हम उनको chances दे रहे हैं organization के अंदर हम facilities दे रहे हैं कि उनकी growth हो सके, हम time to time उनके development के लिए programs और्गनाइज करते हैं time to time promotions करते हैं तो employees motivate ओकर काम करेंगे क्योंकि उनको पता है कि हमारे भी अच्छे career के chances बनेंगे, future के अंदर हमें भी higher level पे shift कर दिया जाएगा तो एक ऐसी organization जो हमेशा अपने employees के career के बारे में सोचती है उनके career की growth के बारे में सोचती है ऐसी organization के अंदर contents in job कई बार क्या होता है कुछ individual जो होते हैं वो बड़े dynamic nature के होते हैं बड़े versatile nature के होते हैं वो एक ही काम को बार-बार करके बोर हो जाते हैं और demotivate हो जाते हैं ऐसे employees चाते हैं उनको challenging jobs मिलें तो ज़्यादा उसमें more responsibility उनको ज़्यादा काम के अंदर जिम्मेवारियां डाल दो new challenges, नए-नए challenges job के अंदर लेके आओ chances for growth, ऐसी job design करो जिसके अंदर उनकी personal growth के chances हो तो employees चाहते हैं कि वो नए-नए चीज़े सीखें नया-नया काम करें तो उसके अंदर आप job enrich करते रहो job के अंदर कुछ ना-कुछ add करते रहो नही-नए जिम्मेवारियां, नही-नए authorities नया-नया work content तो उससे क्या होगा employee हमेशा challenged रहेगा, वो हमेशा motivate होकर अपना काम करता रहेगा और वो bore नहीं होगा तो job enrichment, enrich का मतलब एता है उसके अंदर कुछ ना-कुछ हमेशा बढ़ाते रहना कुछ ना-कुछ add करते रहना तो routine job से अगर employee bore हो रहा है तो अपनी job को enrich कर सकते हैं बार-बार उसमें कुछ ना-कुछ नया लेके आ सकते हैं जिससे employee को हमेशा कुछ नया करने को मिले और उसे वो motivate होकर काम करेगा Then employees recognition program recognition का मतलब होता है उनको appreciate करना अगर कोई employee अच्छा काम करता है तो वो चाहता है कि उसको appreciate किया जाए उसको acknowledge किया जाए superior उसको आके acknowledge करें कि हाँ हम इस चीज़ को acknowledge कर रहे हैं कि आप अच्छा काम कर रहे हो तो अच्छी organizations जो है वो अपने employees को time to time recognize भी करती है जो अच्छा काम कर रहे है उसके लिए क्या कर सकते है अप notice board के उपर उनका नाम display कर सकते है जो employee अच्छा काम कर रहे है कई organization में mentors वगरा distribute करती है टी-shirts वगरा distribute कर देती है simply एक superior अगर अप subordinate को आखे साबाशी दे जाता है बस congratulate कर जाता है suppose 50 employees करें उसमें से एक employee बड़ा अच्छा काम कर रहे है सभी के सामने उसको आखे साबाशी दे देते है कि हाँ बड़ा अच्छा काम कर रहे हो आप तो उससे भी employee motivate हो जाएगा तो employees चाहता है कि अगर वो अच्छा काम कर रहा है तो superiors आखे उसकी तारीफ करें superior histories को acknowledge करें तो अच्छी organizations हमेशा अपने employees के काम को acknowledge करती है उनको recognize करती है जिससे कि employee और ज़्यादा motivate होकर काम करे then job security maximum employees इंडिया जैसी country जहाँ over population है employees काम करने वाले जादे है और job की availability कम है तो वहाँ employees generally worried रहते हैं कि अगर उनकी job चली गई तो वो survive कैसे करेंगे तो हम employees को assurance दे सकते है that their job is safe हम उनको यह assurance दे सकते हैं कि हम उनको नोकरी से नहीं निकालेंगे अगर हमको यह assurance दे दे उनको यह लग जाए कि हमारी job safe है तो वो ज़्यादा motivate ओकर काम करेंगे वो इस तरफ नहीं सोचेंगे कि उनको job से निकाला जा सकता है तो job security भी बड़ा अच्छा तरीका है जिससे employees को motivate किया जा सकता है but job security terms and conditions के साथ होनी चाहिए अगर आपने बिना किसी terms and conditions के अंदर job security दे दी तो हो सकता है employees उसको negatively ले जाए और ज्यादा अच्छे रहंग से काम ना करे तो job security भी एक बड़ा अच्छा तरीका है जिससे आप employees को motivate कर सकते हो कि वो अपना काम अच्छे से करें then employee participation participation in decision making तो generally जब भी employees से related कोई decision लिया जा रहा है तो अगर हम उनको भी involve करते हैं तो उनको motivation मिलती है और वो ज़्यादा अच्छे रहंग से काम करते हैं बड़ी-बड़ी organizations के अंदर क्या होता है joint management committees होती है जिसके अंदर workers के representatives को भी हम involve करते है जैसे की canteen committees है canteen के अंदर क्या समान मिलेगा क्या नहीं मिलेगा उससे related जो decisions होंगे उसके लिए canteen committees बना दी तो जहां पर workers की भी participation है तो अगर decision making के अंदर workers की participation होगी तो और अच्छा डंग से motivate होकर काम करेंगे उनको लगेगा कि हाँ हमें भी organization के अंदर importance मिल रही है then employee empowerment empowerment का मतलत है giving more powers employees को ज़्यादा powers या authority दे देना ज़्यादा autonomy दे देना उनको freedom दे देना कि उन्होंने जो decisions लेने हैं वो अपने decisions खुद भी लेज़के हैं दूसरों से बार बार पूछना ना पड़े तो अगर हम employees को empower करते हैं उनको ज़्यादा freedom दे रहे हैं ज़्यादा powers दे रहे हैं तो वो अपने आपको ज़्यादा important feel करना शुरू करेंगे उनको लगेगा हमारी job important है और वो अपने काम को और ज़्यादा seriously करना शुरू करेंगे तो ये कुछ non financial incentives है जहां organization को पैसा खर्च करने की जूर्त नहीं है जनली जो employees higher level needs की तरफ आ जाता है esteem की needs है, social needs है, self-actualization needs है तो ऐसी needs को पूरा करने के लिए organizations financial incentives की बजाए non financial incentives available करा सकती है तो students देखते हैं NCRT में इसके बारे में क्या given है क्योंकि जब paper में attempt करने की बारी आएगी तो 100% NCRT based attemptation होनी चाहिए जिससे के exams में आपको बड़े अच्छे marks मिल सकें, तो देखते हैं NCRT में इसके बारे में क्या given है तो सबसे पहले non financial incentives में है status मैंने आपको status का मतलब बताया in the organizational context status means ranking of positions in the organization जो हमारी job positions उनकी ranking क्या है first position, second, third जितना जादा उपर position होगी उसका उतना जादा status होगा the authority response आप किस job को authority कितनी दे रहे हो responsibility कितनी दे रहे हो rewards, recognition perquisites मतलब extra benefits कितनी दे रहे हो prestige कितनी दे रहे हो वो indicate करता है कि आप individual को कितना status organization के अंदर provide कर रहे हो psychological, social and esteemed needs of an individual are satisfied by status given to their job मैंने आपको बता हाई यर लेवल की needs satisfy होती है psychological needs है social needs है esteemed needs है वो satisfy होगी अगर आप employee का status organization के अंदर improve कर रहे हो, बढ़ा रहे हो तो then organizational climate climate मैंने आपको बताया indicates a characteristics which describe the organization एक organization के अंदर क्या features present है and distinguish one organization from the अंदर ऐसे कोन से features है जो उसको दूसरी organization से अलग कर रहे है these characteristics influence the behavior of individuals in the organization उससे individual के behavior पर फरक पड़ेगा जैसे कि आप individual को कितनी autonomy, कितनी freedom दे रहे हो reward orientation, अच्छा काम करने पर आप किसको कितने rewards देते हो consideration to employees, consideration का the importance, अपने employees को आप कितना important समझते हो, risk taking, कितना उनको risk लेना allowed है, तो यह सारे features हैं जो describe करते हैं कि आपकी organization के अंदर working environment कैसा है, climate कैसा है these, the manager can motivate the employees by providing a better organizational climate अगर हम organization का environment improve कर देते हैं, इन सारे factors से लेके positive steps लेते हैं तो employee motivate होकर काम करेगा then career advancement opportunity every individual wants to grow to the higher level in the organization मैंने आपको होता है, हर को individual चाहता है, उसकी growth हो managers should provide opportunity to employees to improve their skills and be promoted to higher levels, तो हमें employees को opportunity देनी है, कि अपने skills को improve कर सकें और higher levels पे वो जा सकें appropriate skill development programs, तो organization में में skill development programs को लेके आना है and sound promotion policy, हमारी promotion की policy अच्छी होनी चाहिए, जिससे कि employees को timely promotion मिल सके promotion works as a tonic and encourages employees to exhibit improved performance, अगर आप उनको promotion के chances दे रहे हो, तो tonic का काम करेगा और employees अपनी performance को improve करने की कोशिश करेंगे then job enrichment job enrichment is concerned with designing the jobs that include greater variety of work content, ऐसी job design करो जिसमें ज्यादा work content हो require higher level of knowledge and skills, उसमें ज्यादा skills और ज्यादा knowledge की जरूरत हो give workers more autonomy and responsibility, उसमें workers को ज्यादा freedom मिल रही हो, ज्यादा जिमेवारियां मिल रही हो provide the opportunity for personal growth and meaningful work experience, परसनल growth उनकी हो, ज्यादा meaningful काम करने को उनको मिले if jobs are enriched and made interesting, अगर आपने jobs को enriched कर दिया है, उनको और ज्यादा interesting बना दिया है, the job itself becomes a source of motivation, तो job अपने आप में एक motivation का source हो जाएगी और employees और ज्यादा अच्छा से काम करने की कोशिश करेंगे, then employee recognition, यह बहुत important है काफी बार इसमें से question पूछा जाता है recognition means acknowledgement, with the show of appreciation, आप acknowledge कर रहे हो employees को, appreciate कर रहे हो, अगर कोई अच्छा काम कर रहा है, when such appreciation is given to the work performed by employees they feel motivated to perform or work at the higher level, अगर आप उनको appreciate करते हो recognize करते हो, consider करते हो कि हाँ उनने अच्छा काम कर रहा, तो employees को motivation मिलेगी और जाद अच्छा काम करेंगे जैसे कि congratulating the employee for good performance, अगर कोई अच्छी performance कर रहा हो, उसको congratulate कर देना, displaying on the notice board, और in the company newsletter about the achievement of employee, company के achievement के बारे में notice board पे लगा देना, या company की newsletter में बता देना, installing award और certificate for best performance, जो सबसे अच्छी performance देगा, उसको award देना, या certificate देना, distributing mementos, complimentarys like t-shirts in recognition of employee services, उनको mementos दे देना, t-shirts दे देना, rewarding an employee for giving valuable suggestion, कोई अच्छा suggestion देता है, उसके बदल उसको reward दे देना, तो यह सारी चीज़े हैं, जैसे अब employee को recognize करोगे, और employee ज्यादा motivate होकर काम करेगा, then job security, employees want their job to be secure, मैंने बता है, हर को चाहता है, उसकी job safe हो, secure हो, they want certain stability about the future income and work, so that they do not feel worried on these aspects and work with greater zeal, उनको चाहिए कि उनकी job stable रहे, income stable रहे, ता कि उस तरफ उनको सोचने की जुरूरत ना पड़े और सारा ध्यान वो काम पर लगाएं, in India this aspect is more important, considering the inadequate job opportunities and too many aspirants, इंडिया के अंदर और ज़्यादा important हो जाता है, over populated countries है, जहाँ job opportunities कम है, candidates ज़्यादा है, however there is one negative aspect, एक negative aspect भी है, अगर लोगों को लगता है कि वो अपनी job नहीं उनकी जाएगी, 100% safe हो गई है, they may become complacent, करे बर lazy हो जाते हैं, तो जब job security दो, तो terms and conditions के साथ job security हो, ताकि employee lazy न हो जाए, complacent न हो जाए, then employee participation, it means involving employees in decision making of the issues related to them, जो employees से related decisions हैं, उनको involve करना, उनकी भी participation होना, in many companies, these programs are in practice, in the form of joint management committees, यह दो, तिन words याद कर लेना, जिसे identify हो सके हैं, कि हम employee participation के बारे में बोल रहे हैं, joint management committees, work committees, canteen committees, तो यहाँ पर हम employees से related, जब decision ले रहे हैं, तो employee को भी उसके अंदर हम involve कर रहे हैं, then employee empowerment, empowerment का मतलब मैंने आपको बताया, means giving more autonomy and powers to the subordinates, उनको जादा freedom दे देना, उनको जादा powers दे देना, empowerment makes people feel that their jobs are important, तो अगर आप उनको जादा empower करोगे, जादा freedom दोगे, जादा authority दोगे, तो उनको लगेगा हाँ, उनकी jobs important है, this feeling contributes positively to the use of skills and talents, वो अपना positive efforts करेंगे, और जादा अपने skills को use करेंगे, organization की growth के लिए, तो students यह सरे non financial incentives हैं, जहां हम बिना पैसा खर्च करे, employees को motivate करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ ऐसी चीजें जहां पर हमें money की जरूरत नहीं है, जहां higher level की needs हैं, उनको satisfy किया जा रहा है, तो उमीद है students, आपको बड़े अच्छे से topic समझ में आ गया होगा, जल्दी ही मिलते हैं, next topic के साथ, thank you.